हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में आप सबका स्वागत है। कल रिक्वेस्ट आई थी कि काउ मिल्क, वो बफेलो मिल्क का दूध निकालते हुए दिखाना, तो वही मैं दिखा रही हूँ। गाय भी है पर गाय अभी दूध नहीं दे रही है, तो भैंसिया ये दूध दूह रहे थे, तो फिर मैंने वीडियो मैंने नहीं बनाया, इन्होंने बना लिया, तो वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ। शाम का समय, शाम को दूध निकाल, एक टाइम नहीं दोनों टाइम देती है, अभी थोड़ा ही दे रही है, एक किलो या दो किलो ही दूध दे रही है, ज़्यादा नहीं दे रही है। बड़ी दीदी की भैंस है वो एक भी नहीं दे रही है, उनके अभी आ, मतलब दोबारा से होने वाली है तब देगी। तो बस मैंने बोला आप वीडियो बना लेती हूँ, आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, और अच्छा लगता है ये चीज़ें शेयर करना। आ, ये मतलब जो शहर में रहते हैं वो कहाँ मतलब ये चीज़ें देख पाते, अच्छे लगते हैं। तो आपके कमेंट आते हैं, मैं कोशिश करती हूँ हर चीज़ आपके साथ शेयर करूँ, आपको अच्छा लगे मेरे वीडियो को देख के, तो इसीलिए मैंने शेयर किया। और ज़्यादा पास में जाएंगे तो भैंस ना लात आत मार देगी, दूध भी फैल जाएगा, फिर कोई फ़ायदा नहीं होगा। तब भी मैंने पास में भी जाके पहले थन धो, भैंस के थन धो लिए, साफ़ कर लिए जाते, फिर दूध निकाला जाता है। वैसे तो भैंस चार पाँच है, पर सिर्फ एक ही दूध दे रही है अभी, तो इसीलिए फिर इसी का मैंने बनाया। और मैंने थोड़ा सा जूम भी किया है, मैंने नहीं इनमें इन्होंने किया है, तो फिर इसीलिए ये बना जितना मैंने आपके साथ शेयर किया है। ये देखिए दूध सफ़ेद सफ़ेद दिख रहा है ना। तो चलिए ये क्लिप मैंने दो तीन दिन पहले ही शूट कर ली थी, पर आज डाल रही हूँ, टाइम ही नहीं मिल पाता, जितना मिल पाता उतना आपके साथ दिखा देती हूँ। और ये इनकी सब बड़ी भाभी हैं, दोनों जने मेरे मजाक बना रहे थे, मैं फ़ोन में वो करती रहती हूँ ना, तो वही मेरी नकल उतार रहे थे। मतलब दोनों जने मिल जाए ना ये लोग तो बस देखिए, तो इनका हंसी मजाक सबसे बड़ी भाभी है, तो बस मेरी नकल उतारने में लगे हुए थे और बोल रहे थे बड़े भैया को भी बुला लो, बड़े भैया को भी बुला लो। मैं रियल आवाज़ भी रख रही हूँ, पर मैं अपनी आवाज़ कट कर दी थी।
पटाते है?
हाँ।
ये मेरी भाभी है ये।
कचू पटाती हो? भैंस गोबर जो
अरे बाबा
मेरी भाभी है देख लो पुरानी भाभी यही है मेरी।
कूड़ो।
बाबा बाबा
मिल लो इनसे।
सबसे बड़ी
सबसे बड़ी यही है।
हाँ, बनेगी।
ठीक है। बाय।
देख लो इंग्लिश आंदा ना तुझे
खेलना
झुकाए रहो झुकाए रहो ऐ झुकाए
पाया वो। आजा खेल ले आजा।
खेलो।
रहो
कुत्ता खेल रहा है।
देख ले देख ले। ठीक है।
तुम सुनता ना झुकाए रहो
ये खेले रहो है।
कौन सो दिखा।
देख तुझ कुत्ता देख
बोल
हाँ
देख ले। ठीक है।
हाँ ठीक है।
देख अरे तू
ओ out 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 out.
अब तू खेल ले।
लाली पे।
और ये गुट्टे वाला खेल किस किस को याद है कमेंट करके बताइए। ये बचपन में बहुत खेला है, बहुत बहुत ज़्यादा। इस गेम को तो कोई भूल ही नहीं सकता है। तो ये है ना, कभी कभी टाइम पास नहीं होता है, मतलब अच्छा मैं तो खैर दोपहरी में सो जाती हूँ, नहीं पर इनका नहीं होता है तो ये बच्चों के साथ खेलते रहते हैं। सोना वंशिका के साथ, लाली के साथ, सोना के साथ, सब बच्चों के नाम गिना रही हूँ, तो ये अपना टाइम पास ऐसे पास कर लेते हैं। और झाड़ू की बात करूँ, घर में इतनी बार झाड़ू लगता है, पता ही नहीं। और ये फर्श सारा टूट गया है, इसको नया करवाएँगे, अभी घर बन ही रहा है, भाई साहब बनवा रहे हैं ना तो इसलिए टूट गया है क्योंकि बहुत पुराना है। जब मेरे ससुर जी थे उन्होंने बनवाया था उस टाइम का है। तो ये देखिए, पर सामने नीम का पेड़ है बहुत बड़ा, तो वहाँ से पत्ते अत्ते झड़ झुड़ के आते रहते, कोई भी घर में नहीं है, सब अपने अपने काम पे गए। दिन में वैसे भी कोई भी नहीं रहता है। देखिए मैं झाड़ू लगाती जा रही हूँ और हवा इतनी तेज़ तेज़ आती जा रही, बार बार कचरा उड़ उड़ के आए जा रहा। बहुत मतलब अभी तो कोई टाइम भी नहीं, पर गेहूँ का टाइम है ना, गेहूँ इस टाइम में करते हैं तो तूफ़ान आंधी तो आती ही आती है। ये आ, ये कल मतलब कल सोना की तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई थी, उल्टी ये सब होने लग गया था, तो उसको दवाई खिला के लाए। वो सोना का नाम है वंशिका का, तो उसको ग्लूकोज़ दिया और दवाई दी है। अब थोड़ा सा यहाँ धूप वूप ज़्यादा तेज़ रहती है, वंशिका घर में रुकती नहीं है, पूरे दिन खेत में कहीं कहीं भागती रहती है, तो आपको पता ही हो ही जाता है ये सब। तो उसको दवाई दे के और मैंने सुला दिया था, वो सो गई थी। यहाँ पे बना रही हूँ मठे के आलू जो कि चूल्हे पे बन रहे हैं, मैं नहीं बना रही, दीदी बना रही है। इस सिल पे मसाला पीसा है। गैस के तो कई बार आपने खाए हैं मेरे हाथ के, तो आज दीदी के हाथ के खा लीजिए। घर का ही मठा है, मतलब लस्सी है, मैं दही जमा दिया था, सुबह उसको फेर लिया और ये मसाला भून वो सूखी वो हरी क्या कह रही सूखी हरी मिर्ची से सौंका और सोना एक आलू ले ली और ये आलू फोड़ के ये मसाला भूंजेगा तब तक वो आलू वगैरह फोड़ लेंगे। और ये देखिए एक दो आलू पता नहीं कैसा, वैसे आलू भी घर के ही हैं, वो लास्ट वाले कमरे में आलू वगैरह सब रखे रहते हैं। गांव में सभी थोड़ा थोड़ा अपने उस पर कर लेते हैं, मतलब खेत में जो कुछ ख़रीदना ना पड़े। दो दो तीन तीन कट्टे आलू के रखे रहते हैं, तो आलू ही आलू ज़्यादा। वैसे तो हरी सब्ज़ी पर हरी सब्ज़ी का कुछ समझ में नहीं आता। तो देखिए लस्सी डाल दी और इसको धीरे धीरे हिलाते रहेंगे, बहुत जल्दी बन जाते हैं। लास्ट में इसे धनिए से कर देंगे। देखिए कितना भर गया और कितने सुंदर लग रहे हैं, और जितने सुंदर लगते हैं ना उतने ही खाने में भी अच्छे रहते हैं। और यहाँ पे दीदी ककड़ी लेके आई थी, तो हम दीदी मसाला हींग नमक ये पीस लिया था, उससे ककड़ी खा रहे थे हम। ये भी हमारा सब कुछ हम मैंने वीडियो में बताया भी है, सब कुछ हम अपने ही खेत का है। आ, कल कमेंट आए थे दो तीन कि आप खे मतलब सब्जी करते हो कास्ट क्या है, तो कास्ट का मतलब ये नहीं रखना, फिर मैं बोलूँ फिर आप लोग वो बोलोगे। तो यहाँ पे देखिए किसान है, किसान सब कुछ करते हैं, अनाज बोते हैं, ए टू जेड सब करते हैं, तो इसमें वो नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पे ये ककड़ी ककड़ी मतलब बहुत अच्छी मसाले से कुछ ज़्यादा ही अच्छी लगती है, होता है ना। पीछे से आवाज़ आ रही है तो प्लीज़ इग्नोर करिएगा। और ये बड़ी दीदी बना रही थी और आना जाना घर में लगा ही रहता, तो मेरी वीडियो में बहुत सारी आवाज़ें आती है, आप लोग कमेंट भी करते हो, पर एक रूम तो है नहीं जो मैं बंद करके वॉइस ओवर कर लूँगी, आना जाना लगा ही रहता है। और यहाँ पे ये चावल कल है बासेड़ा, बासेड़े पे चावल बनते हैं और इसमें दही बूरा डाल के खाते हैं, तो वही साफ़ कर रहे थे। थोड़े से इसमें ना चने मिले हुए थे तो सूप से फटक रहे थे। हमारे यहाँ सूप से फटकना बोलते हैं, आपके यहाँ पे क्या बोलते हैं आप लोग भी बताइएगा।
और ये सूप ना, इस सूप से अच्छे से निकल जाता है, बहुत ज़्यादा अच्छे से। तो ये कोठा मतलब यहाँ पे जो मिलता है ना रास चावल, वो राशन कार्ड पे वो वाले चावल है, कोटा के बोलते हैं हमारे यहाँ पे। और दीदी को सर्दी लग रही है, गरम स्वे, गरम वाला ब्लाउज पहन रखा है और वैसे साड़ी वाला भी ब्लाउज पहन रखा है। डबल डबल दिख रहे हैं ना तो उसके लिए मैं बता रही हूँ। तो चलिए ये चावल वावल साफ़ करने के बाद <clears throat> और हो, पता है कल या परसों मैं नहीं सोई थी, नहीं तो मैं रोज़ दोपहरी में सो जाती हूँ। ये लोग अपना काम करते रहते हैं, मैं अपना झट से काम फ्री करके और अपना सो जाती हूँ। नींद आती है क्योंकि पूरे आँगन में तो धूप धूप हो जाती है और फिर मन नहीं करता कुछ भी करने का। तो सुबह यहाँ पे तो वैसे भी खाना आपको पता है शाम को पाँच बजे से खाना बनना स्टार्ट हो जाता है, जल्दी बन जाता है क्योंकि फिर अंधेरा हो जाता है, कीड़े मकोड़े गिरे, लाइट का कोई भरोसा नहीं होता है, कब आए कब जाए, तो इसलिए सब कुछ टाइम टेबल्स होता है। शहर में तो बारह बजे बना लो, नौ बजे बना लो, आठ बजे अपना टाइम होता है। और यहाँ पे ये चरी लेके आए हैं, देखिए <laughs> मैंने थोड़ा सा सूट कर लिया आप लोगों के लिए, अच्छा लगता है ना मुझे, मैं चाहती छोटी छोटी चीज़ चीज़ें भी रह जाए। यहाँ पे मैंने कपड़े धोए थे वो सारे मेरे तय करके मैं इनको सेट करके रख दूँगी। अलमारी वगैरह अपनी बैग में ही रख लेती हूँ क्योंकि अलमारी मेरी ख़राब हो गई है, तो तय करती हूँ और बैग में सेट करके तुरंत के तुरंत रख लेती हूँ। और धो भी तुरंत, मैं वहाँ पे जाके इतने सारे इकट्ठे करके कैसे धोऊँगी, तो मैं ना मतलब साथ के साथ धोती हूँ, साथ के साथ रखती भी जाती हूँ। और सोना बैठी है, बिंदी इंदी पता नहीं क्या क्या करने में लगाने में लगी रहती है। ऐसे ही टाइम वहाँ पे भी यहाँ पे भी सोचा था नहीं आराम करूँ, नहीं हो पाता भैया, बहुत वो होता है। और अब आ रहे हैं नवरात्रे, नवरात्रे शायद बारह तारीख से हैं, तो नवरात्रे कौन कौन करेगा कमेंट करके बताइएगा। और नवरात्रे मुझे तो बहुत पसंद है, मैं हर बार करती हूँ। इस बार देखो क्या होता है क्या नहीं होता, पहले से बोलने से न होता नहीं है, तो इसीलिए तो मेरे कपड़े तय हो गए। ये भी अपने बैठे हुए हैं। और ये होली के देखिए कलर छू मेरे ब्लाउज़ तो मतलब पूरा कलर हो गया था, पूरा साड़ी आड़ी पेटीकोट सारे रंग कलर वगैरह सब कुछ हो गया। और ये वाला ब्लाउज़ देखिए कितना अच्छा सा लग रहा है ना, जो मैंने आपके साथ ब्लाउज़ शेयर किया था वही वाला था। और यहाँ पे मैं काट रही हूँ वैष्णवी के बाल, जो कि अच्छे नहीं लग रहे थे बिल्कुल भी मुझे, तो मैंने थोड़े थोड़े से सेट कर दिए थे, ब्राउन ब्राउन से अजीब अजीब से हो रहे थे। तो छोटी वाली कैंची मिली, बड़ी वाली कैंची मिली नहीं, तो फिर मैंने इसी से थोड़े थोड़े कट कर देखिए कोशिश की अच्छे से करने की, देखिए एक लाइन में किए हैं। फिर कोई मैं टेलर है, वो टेलर बोल रही हूँ, कोई पार्लर वाली तो हूँ नहीं, कोशिश करती हूँ हर कुछ करने की, पर ज़रूरी थोड़ा जो कुछ करें वो हो जाए।
तो देखिए मैंने बहुत सावधानी सावधानी से काटा है। हर काम करना चाहिए हर काम करने से आ ही जाता है। पर फिर मैंने बोला चलिए आप लोगों को दिखा देती हूँ। मतलब बहुत ख़राब हो रहे हैं इनके बाल, बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहे हैं। तो मैंने इसलिए ये सारा ये थोड़े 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 हल्के हल्के कर दिए थे। आ, कहीं चिपके चिप चिपे चिप चिपे से हो रहे थे। मतलब होता है शैम्पू किया था तब भी चिपचिपे चिपचिपे से हो रहे थे। फिर वे दीदी ने भी बोला हाँ ठीक है कर दो। तो फिर मैंने इसलिए कर भी दिए। तो चलिए ये बाल आल यहाँ से साफ़ करने के बाद, इस समेटने के बाद ये नहा लेंगी। मैं यहाँ का सारा साफ़ कर दूँगी और मैं अपना जूड़ा उड़ा चोटी वोटी बना लूँगी क्योंकि फिर बासेड़ा है, बासेड़ा के लिए रात कल एक दिन पहले खाना बनता है, अगले दिन वो होता है। तो यहाँ पे हम सब लोग खाना खा रहे थे। दही है, आलू की सब्ज़ी है और दही में मतलब बूरा, दही बूरा खा रहे थे। और गाँव में कपड़े ऐसे ही दीदी टांग के रखती है, मैं तो खैर नहीं रखती। तो मैं एक दिन के लिए आई हूँ क्या क्या चेंज कर सकती हूँ, आप समझ सकते हो। तो इतना चेंज नहीं कर सकती, फिर उनको बुरा लगे कि लो अपने लिए कि ये कर दो, वो कर दो, ऐसे नहीं कर सकती। तो आप समझ सकते हो ना, मेरी नहीं चलती है इतना उनका घर है तो फिर आप समझ सकते हो मैं रिश्तेदार हूँ तो मैं कितना कर सकती हूँ। कैसे हैं आप सब लोग? और आज है शुक्रवार, शायद यही है। और आज हमारे यहाँ पे मेला लगा है, जो कि अभी मैंने बच्चे तैयार तैयार किए तो देखिए मैं नहीं जा रही हूँ तो ये गए हैं वहाँ पे, भैया भैया के साथ अपने के साथ गए हैं और ये गए हैं कहीं पे सोना सोना ये चले गए ना तो सोना बहुत रो रही, काम से ये गए हैं तो सोना बोल रही थी मैं भी जाऊँगी, मैं भी जाऊँगी, बहुत रो रही थी। तो फिर ये चले गए, हम लोग यहीं रह गए। और आपके कमेंट आ रहे हैं कि आप कब जाओगे, तो अभी हम यहीं पे रहेंगे। ये चले गए, अब रात को आएँगे, शाम तक आप आएँ या कल आएँगे? आ जाओ दीदी। मैं वीडियो बना रही थी, बड़ी दीदी आई है। मेला नहीं जाओगे दीदी?
हम मिला हो जा रहे हैं।
क्यों?
तो मैं ना वो करेंगी बाबू चलेंगे सोमवार को भैया मंगलसूत्र।
क्या? ये तो हम जाएँगे दीदी के साथ मेला। दीदी नहीं जाएँगी, बड़ी वो वाली दीदी भी नहीं जाएँगी, बच्चे बच्चे गए। सामने ही लगा, अभी मैं ना कैमरा जूम करके आप सबको दिखाऊँगी। तो अभी हम यहीं रहेंगे एक दो दिन, फिर आपको पता, आप बहुत सारे कमेंट आ रहे दीदी आपके रूप और यहाँ पे तो कैसे ये चीज़ बहुत हवा चलती है, चेहरा जाता
कहाँ है वो इसको?
क्या हो गया भैंस को? पानी के लिए बहस कर रही थी। तो बस सोना को दीदी बाहर लेके गई, बहुत रो रही थी, बहुत बहुत ज़्यादा रो रही थी। यहाँ पे मतलब वो थोड़ा सा रोती होती रहती है ना, वो अपने पापा के पास ज़्यादा रहती है। आपने पिछले वीडियो में, दिल्ली वाले वीडियो में देखा ही देखा, वो उनके बिना नहीं रहती है। तो देखो रात को आते हैं, सुबह आते हैं तो अच्छा नहीं लग रहा है, थोड़ा खाली खाली लग रहा है। सुबह चले गए थे बहुत जल्दी, तो थोड़ा सा खाली खाली सा लग रहा है। तो चलिए यही था। अब जाऊंगी, शाम के बज रहे हैं पाँच बज रहे हैं या साढ़े पाँच, टाइम का कोई पता नहीं। घर देखो आंधी तूफान से फैला हुआ है। झाड़ू लगाएंगे, फिर शाम की चाय बनाएंगे।
अच्छा इतना अच्छा नहीं लगता मतलब गाँव में थोड़ा सा ना अजीब अजीब सा लग रहा था, जब तो इतना थोड़ा त्योहार वगैरह था तो अच्छा लग रहा था, अब इतना अच्छा नहीं लग रहा। है ना दीदी? अब थोड़ा सा ये धूल वूल वगैरह उठती है, अब अच्छा नहीं लग रहा है इतना, है ना?
हम्म।
अब थोड़ा सा अजीब अजीब सा लग रहा है, और देखते ही है ना इतने इतने टाइम में आते तो इसीलिए। और दीदी नहीं आती है कैमरे में, दीदी को कैमरे, आपकी कमेंट आए आपकी बड़ी जिठानी क्यों नहीं आती, दीदी को आना पसंद नहीं है तो इसीलिए वो नहीं आती है। तो चलिए अब वीडियो का एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छी लगे अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। और मैं ये सारा समेट लूँ। दीदी गई हैं, दीदी बाहर खड़ी हैं, एक बड़ी जिठानी और है। हम लोग ना बहुत सारी देवनारी जिठानी, दीदी कितनी है? बहुत सारी है, आठ है।
आठ हैं।
आप बोलते हो ना ये, ये भाई साहब भाई साहब भाई साहब करते रहते हो ना, तो मैं सबसे छोटी हूँ ना, तो बहुत सारे भाई साहब हैं यहाँ पे, और बहुत सारी देवरानी जिठानियाँ हैं चाची के और हमारे।
मोटी मम्मी कहाँ दिखा रही?
वो वहाँ से आई है ना, वो दिखा रही। और दीदी ये देखो आ गई, ककड़ी लेके आई। तो चलिए ओके बाय। सब याद दिला देती हूँ, सब इतनी इतनी सी बातें बता देती हूँ, छुपाती नहीं, जो याद आता है वही बता देती हूँ।